Be fine.
Hello दोस्तों, स्वागत है आपका आज की एक नई वीडियो में। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि वसीयत लिखना क्यों ज़रूरी है, क्योंकि हर किसी को वसीयत लिखनी चाहिए, लेकिन उसके लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंस है और क्या-क्या कॉन्सिक्वेंसेस रिजल्ट हो सकते हैं एक वसीयत ना लिखी जाने पर। या फिर हम बेसिकली बात करें कि मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ को सही हाथों में सौंपने की सहूलियत देती है वसीयत। अगर हम देखें कि आज के टाइम पे जो है जायदाद के बंटवारे को लेकर रोज़ ही पारिवारिक झगड़े, फैमिली डिस्प्यूट्स जो हैं वो सामने आते हैं। तो ऐसे में ज़रूरी है कि जीते जी व्यक्ति अपने राइट्स को, अपने उत्तराधिकार को वसीयत करके चला जाए। यानी कि वसीयत और will लिखना एक बेहतर फाइनेंशियल योजना का एक लास्ट स्टेप है। ये विरासत जो है, जो आप छोड़ के जाने वाले हो या फिर आपके मरने के बाद सही हाथों में पीछे छोड़कर जाने की सहूलियत देती है। वसीयत के बारे में बता रहे हैं हम आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आगे। तो और इसके रिगार्डिंग हमने ये भी आपसे शेयर किया था कि वसीयत क्यों ज़रूरी है या फिर वसीयत को रद्द नहीं किया जा सकता। ये सब वीडियो तो आपने नहीं देखी है तो आप हमारी प्लेलिस्ट SK Legalvlogs पे जाकर चेक कर सकते हैं। और आप चैनल पर नहीं हो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वसीयत से रिगार्डिंग सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखें। तो सबसे पहले अगर हम क्वेश्चन लेते हैं इसका कि वसीयत क्या है और क्यों जरूरी है, तो वसीयत के जरिए जो है आप बच्चों, माता-पिता या किसी भी अपने प्रियजन उसके पूरे जीवन की कमाई का पैसा का उन अपने जीवन की कमाई का पैसा उसको सौंप सकते हैं। यानी कि वसीयत के जरिए क्या होगा कि आप बच्चों को या माता-पिता को या जो भी आपके मतलब आपस चाहते हैं, प्रियजन हैं, उनको आप पूरे जीवन की कमाई सौंप सकते हैं। मतलब जिसे चाहे अपनी आप प्रॉपर्टी दे सकते हैं। इसका फायदा यह भी है कि जो आपके लालची रिश्तेदार हैं, जो आपकी प्रॉपर्टी पे नज़र बनाए रखे होंगे, वो आपकी प्रॉपर्टी को नहीं हड़प पाएंगे। क्योंकि एक बार अगर आपकी डेथ हो गई बिना बिल की तो फिर सारे क्लेम करने आ जाएंगे, भाई इस प्रॉपर्टी पे मेरा भी अधिकार है, इस पे मेरा भी अधिकार है। तो इसीलिए सबसे पहला क्वेश्चन मेन ये है कि वसीयत क्या है और क्यों जरूरी है। तो वो जरूरी इसीलिए है ताकि आपके मरने के बाद जो आपका पैसा है वो सही जगह जाए जिस पे आप उसको देना चाहते हैं। अब दूसरा मेन पॉइंट देखते हैं कि वसीयत में किन किन चीज़ों का शामिल किया जा सकता है। तो इसमें किसी भी प्रकार की इमूवेबल प्रॉपर्टी, जिसे हम अचल संपत्ति भी कहते हैं, जैसे कि जमीन, घर, नकद पैसे या अकाउंट में जमा राशि, यानी कि बैंक अकाउंट में जो भी पैसा जमा हो रखा है उसको शामिल कर सकते हैं। वसीयत में आप stocks, bonds, business ownership, royalty, patent और कॉपीराइट भी दर्ज करवा सकते हैं। यानी कि ये भी अगर देखा जाए तो एक वसीयत का ही पार्ट हो सकता है। साथ में जेवर, फर्नीचर या किसी भी प्रकार की मूवेबल प्रॉपर्टी जैसे कार जैसी चीज़ें भी आप डाल सकते हैं।
तीसरा मेन प्रश्न है कि वसीयत ना बनाएँ तो क्या होता है? अगर वसीयत नहीं बनाते हैं तो आपके जो परिजन हैं, चाहते हैं, रिश्तेदार हैं, उसमें आपकी संपत्ति को लेकर भी विवाद, डिस्प्यूट क्रिएट होगा। उन्हें समझ ही नहीं आएगा कि ये जमीन जायदाद का बंटवारा किस तरीके से करें, <clears throat> क्योंकि पीछे से हर कोई चाहेगा कि भाई हमें इसमें शेयर्स ज़्यादा मिले, हमें ज़्यादा मिले, क्योंकि जब भी प्रॉपर्टी डिवाइड होगी बिटवीन अमंगस्ट फाइव ब्रदर्स तो डिस्प्यूट हो जाएगा भाई किसको कौन सी प्रॉपर्टी मिलेगी, कहाँ से नहीं मिलेगी। तो फिर कोर्ट का काम है, कोर्ट में सालों लग जाएँगे, तो प्रॉपर्टी ऐसी की ऐसी धरी रह जाएगी। अगर उसकी वसीयत की होगी तो उसी टाइम सारे आपस में मिलके उस वसीयत के अकॉर्डिंग जो है उसको अपना प्रॉपर्टीज को बंटवारा कर लेंगे। <clears throat> अगला मेन पॉइंट है वसीयत में गवाह कौन होना चाहिए। देखो, वसीयत बनाते समय दो गवाहों का मौजूद रहना बहुत जरूरी है, यानी कि किसी भी will को एग्जीक्यूट करने के लिए दो विटनेस का होना जरूरी है। और ये जो दो विटनेस होंगे वो मतलब मानसिक रूप से स्वस्थ होने चाहिए, मेंटली फिट होने चाहिए, साउंड माइंड होने चाहिए। इनके साथ ही आपका ना तो कोई ब्लड रिलेशन हो और ना ही आपके जीवन साथी का कोई ब्लड रिलेशन हो। यानी कि इनके साथ अगर बात करें फिर से कि आपका ना तो कोई खून का रिश्ता होना चाहिए और ना ही आपके जीवन साथी जो हैं उसके विटनेस बने हों। जरूरी नहीं है कि जो गवाह है या विटनेस है उसको वसीयत में लिखी चीज़ों की जानकारी हो, उन्हें बस उसको सर्टिफाई करना होता है। यानी कि जिसने will एग्जीक्यूट की है, जो उसमें विटनेस बन रहे हैं, ऐसा जरूरी नहीं है कि उनको पता भी हो कि उस will में क्या-क्या लिखा गया है और किस-किस के फेवर में की गई है, क्योंकि अगर ये उस टाइम बता दिया तो वो तो भाई सबको जाके ढिंडोरा पीट देगा, भाई तेरे को तो उस वसीयत में ये मिल रहा है, तुम्हें कुछ नहीं मिल रहा। तो उनको तो बस एक सर्टिफाई करना होता है कि भाई डॉक्यूमेंट जो है आपकी प्रेजेंट में साइन हो रहा है और एक नज़र डाल सकते हैं भाई ये पेजेस हैं इतने, क्योंकि ऐसा नहीं है कि भाई उस, क्योंकि हर पेज पे साइन कर देगा तो that's a very good point, क्योंकि जो विटनेस है हर पेज पे साइन करेगा तो उसको सर्टिफाई करना है जस्ट हर पेज पे साइन करके कि भाई वसीयतकर्ता के सामने उसने हस्ताक्षर साइन किए हैं। उसका नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि आमतौर पर लोग जो हैं वसीयत क्यों नहीं बनवाते हैं। लोगों को एक्चुअली लगता है कि इस झंझट में कौन फंसेगा, उनका यह मानना होता है कि इसमें पैसे भी लगेंगे और वक्त भी बर्बाद होगा। और वहीं कुछ लोग अगर ये मानते हैं कि वसीयत भाई सिर्फ अमीर लोगों के लिए होती है, गरीब लोगों को क्या करेगा वसीयत बना के, क्योंकि आम या गरीब लोगों के लिए तो हो ही नहीं सकती। लोगों की मानसिकता इस तरीके की बन चुकी है, लोगों की जो मानसिकता है वो इस तरह से बन गई है कि वसीयत बनाने की जो लीगल प्रोसेस है वो काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है, काफ़ी लंबी है, जबकि ये सारी चीज़ें बिल्कुल बेसलेस हैं, बेबुनियादी हैं और हर कोई बिल्कुल आसानी से कोई भी अपनी वसीयत को बनवा सकता है।
अब उसके रिगार्डिंग पॉइंट्स क्या हैं, हमारे चैनल पे आपको हर एक वीडियो मिलेगा विल के रिगार्डिंग, will का फॉर्मेट, कैसे उसको रजिस्ट्रेशन करवाएं, कैसे उसको एग्जीक्यूट कराएं, कैसे उसको रद्द नहीं कर सकते। तो पर आपको करना क्या है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है और सारी वीडियोस को देखना है, तभी आपके माइंड में वसीयत से रिगार्डिंग और जनरली होता क्या है कि एक बार वसीयत एग्जीक्यूट कर दी जाती है, लेकिन अब वसीयत में कुछ चेंजेस करने हैं तो कैसे किया जाए? क्या पुरानी वसीयत को खत्म करके नई वसीयत बनाया जाए? जनरली माइंड में आपके क्वेश्चन होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है कि अगर हमने पहले वसीयत कर दी है तो उसके बाद आपके पास पैसा आया, उसको वसीयत करो, एक और करो, <clears throat> उसके बाद एक और करो, तो भाई सारी वसीयतें आपके हाथ में इकट्ठी होती जाएंगी। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। उसके लिए एक डॉक्यूमेंट होता है कोडिसिल, <clears throat> यानी कि एक जो एक्स्ट्रा पॉइंट, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीज आप भी किसी को दे देने जा रहे हैं in furtherance of existing will, तो उसको कोडिसिल कहेंगे। यानी कि उस डॉक्यूमेंट में आपने कोई चेंजेस नहीं करना है विल में, वो वैसे की वैसी ही रही जाएगी, बस एक एक एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट तैयार हो जाएगा जिसे हम कोडिसिल कहेंगे, जिसमें कि उस चीज़ को लिखा जाएगा कि भाई क्या आपने चीज़ अर्जित की है और आप अब इस चीज़ को किसको देने जा रहे हैं। अब लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट हम आज के इस वीडियो को देखने वाले हैं कि क्या वसीयत जो है वो एक सादे कागज पर, नॉर्मल कागज पर लिख सकते हैं? हाँ जी, बिल्कुल लिख सकते हो। वसीयत लिखने का देखो कोई भी फिक्स फॉर्मेट नहीं है, या फिर ये कोई फॉर्म नहीं है कि आपने फॉर्म भरा और आपकी विल जो तैयार हो गई। <clears throat> ये जो है बिल्कुल एक सिंपल कागज पर, सादे कागज पर भी लिखी जा सकती है, खुद के हाथ से भी लिखी जाती है। यानी खुद के अगर हाथ से लिखी गई वसीयत है तब तो उससे तो कम तो कोई बात ही नहीं है, उसकी तो वैलिडिटी खत्म बिल्कुल, उसको तो प्रूव करने की जरूरत नहीं है भाई, तो उसी के हाथों से लिखी गई थी। जायदाद जिसके नाम कर रहे हैं उसके बारे में बिल्कुल साफ तौर से लिखें। सबसे मेन चीज ये होती है, सबसे मेन पॉइंट ये होता है कि जिसको आप जायदाद देने जा रहे हैं उसके बारे में बिल्कुल क्लियरली मेंशन करें, उसका नाम, पता, उम्र, डिटेल, फुल नेम, सब कुछ, जितना उसका आधार कार्ड भी लिख दें तो बेटर है, क्योंकि कुछ नहीं पता कि कल को किसी और बंदे के डॉक्यूमेंट क्रिएट करके उसके फेवर में विल के लिए दावा किया जाएगा। तो दोस्तों ऐसा आज का व्लॉग जिसमें हमने आपसे शेयर करना उचित समझा कि किस तरह से एक वसीयत लिखना क्यों ज़रूरी है और वसीयत जो है किस तरह से सहूलियत देती है मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी के रिगार्डिंग अपनी प्रॉपर्टीज़ को बांटने का मरने के बाद। दोस्तों मिलते हैं जल्दी आपको एक न्यू टॉपिक के साथ, चैनल के साथ बने रहिए। Thanks for watching this vlog.